नमस्कार बच्चों, मैं आपकी हिंदी की अध्यापिका आज आपको रचना प्रसून का लेसन थ्री पढ़ाऊँगी। इससे पहली वीडियो में हमने जाना कि शब्द विचार किसे कहते हैं, शब्दों के कितने भेद होते हैं और कौन-कौन से। आज हम इसी लेसन की एक्सरसाइज करेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। तो बच्चों, ये हमारे मौखिक प्रश्न हैं, जिसमें कि पहला प्रश्न है, शब्दों के वर्गीकरण के कितने आधार हैं? इसका आंसर होगा, शब्दों के वर्गीकरण के चार आधार हैं। सेकंड क्वेश्चन, दो सार्थक व दो निरर्थक शब्द बताइए। आंसर, सार्थक शब्द घर और पुस्तक, निरर्थक शब्द तहां और वाना। नाउ थर्ड क्वेश्चन इज, यौगिक शब्दों के दो उदाहरण दीजिए। आंसर, नंबर वन सब्जी वाला और नंबर टू नीलकमल। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए, जिसमें के पहला क्वेश्चन है, शब्द किसे कहते हैं? आंसर, वर्णों का वह समूह जिसका कोई ना कोई अर्थ होता है, शब्द कहलाता है। नाउ लिसन वंस अगेन, वर्णों का वह समूह जिसका कोई न कोई अर्थ होता है, शब्द कहलाता है। सेकंड क्वेश्चन, शब्दों के वर्गीकरण के कितने और कौन-कौन से आधार हैं? आंसर इज, शब्दों के वर्गीकरण के चार आधार हैं। नंबर वन, उत्पत्ति के आधार पर। नंबर टू, रचना के आधार पर। नंबर थ्री, प्रयोग के आधार पर। एंड नंबर फोर, अर्थ के आधार पर।
थर्ड क्वेश्चन, देशज शब्द किसे कहते हैं? चार उदाहरण लिखिए। आंसर, देशज शब्द उन्हें कहते हैं जो देश में बोली जाने वाली विभिन्न भाषाओं तथा बोलियों से हिंदी भाषा में आए हैं। उदाहरण, सड़क, लकड़ी, पैसा, गाड़ी। फोर्थ क्वेश्चन, अर्थ के आधार पर शब्दों के कितने भेद होते हैं? आंसर, अर्थ के आधार पर शब्दों के दो भेद होते हैं। नंबर वन, सार्थक और नंबर टू, निरर्थक। अब अगला क्वेश्चन है, उचित शब्दों द्वारा रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। फर्स्ट, वर्णों के सार्थक समूह को कहते हैं। क्या कहते हैं? शब्द। वर्णों के सार्थक समूह को शब्द कहते हैं। सेकंड, हिंदी भाषा में शब्दों को आधारों पर वर्गीकृत किया जाता है। कितने आधारों पर? चार। हिंदी भाषा में शब्दों को चार आधारों पर वर्गीकृत किया जाता है। थर्ड, उत्पत्ति के आधार पर सूर्य शब्द है। कैसा शब्द है? तत्सम। उत्पत्ति के आधार पर सूर्य तत्सम शब्द है। नंबर फोर, रचना के आधार पर शब्द प्रकार के होते हैं। कितने प्रकार के होते हैं? तीन। रचना के आधार पर शब्द तीन प्रकार के होते हैं। अब अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम, तद्भव, देशज तथा विदेशी शब्दों को पहचान कर उनके सही स्थान पर लिखिए। ये मिक्स करके दिए गए हैं, तत्सम, तद्भव, देशज और विदेशी। <clears throat> इन हमें इन चारों में अलग-अलग करके लिखना है। तो पहले हम लिखेंगे तत्सम। इसमें आएगा दिवस, सूर्य, अग्नि। तद्भव, सांप, कान, घर।
देशस, पैसा, रोटी, गाड़ी। विदेशी, कॉलेज, स्टेशन, चाय। अब अगला क्वेश्चन है, दिए गए शब्दों को मिलाकर यौगिक शब्द बनाइए। इन्हें हमें जोड़कर शब्द बनाना है। पहला है रसोई प्लस घर, रसोई घर। रेल प्लस गाड़ी, रेलगाड़ी। पुस्तक प्लस आलय, पुस्तकालय। मेघ प्लस आलय, मेघालय। मांस प्लस आहारी, मांसाहारी। जल प्लस चर, जलचर। अब अगला क्वेश्चन है बहुविकल्पीय प्रश्न। सही उत्तर वाले विकल्प पर राइट लगाइए। इसमें पहला है, वर्णों के मेल से बने सार्थक समूह को कहते हैं। इसमें ऑप्शन दिए हैं स्वर, शब्द, व्यंजन और वाक्य। आंसर शब्द। तो हमें शब्द के आगे राइट का निशान लगाना है। सेकंड, संस्कृत के वे शब्द जो अपने मूल रूप में हिंदी में प्रयुक्त होते हैं वे शब्द कहलाते हैं विदेशी, निरर्थक, तद्भव और तत्सम। आंसर तत्सम। थर्ड, नील कमल शब्द है रूढ़, यौगिक, योगरूढ़ और निरर्थक। आंसर यौगिक। फोर, वाक्य में प्रयुक्त होने पर शब्द कहलाते हैं उद्देश्य, विधेय, विकारी या पद। तो आंसर पद। पद के आगे राइट का निशान लगाएंगे। अब अगला क्वेश्चन है, आप सामान्य बातचीत में जिन शब्दों का प्रयोग करते हैं उन पर ध्यान दीजिए। उन शब्दों की तत्सम, तद्भव, देशज तथा विदेशी शब्दों के आधार पर सूचियां बनाइए। तो बच्चों इसमें सबसे पहले ऊपर लिखेंगे तत्सम, तद्भव, देशज तथा विदेशी, जैसे कि हमने पीछे वाला क्वेश्चन किया था।
ये इसमें हमें ये चारों लिख लेंगे और फिर उनके नीचे हमें यही लिख देंगे या कोई और शब्द लिख दो। ठीक है? तो ये हमारा लेसन कंप्लीट हो चुका है। आशा करती हूँ इसके शब्द विचार लेसन के जो एक्सरसाइज हमने आज की है वो भली भांति आपको समझ आ गई होगी। तो बच्चों, अब मैं बताती हूँ इसमें वर्क कैसे करना है, बुक में क्या करना है और कॉपी में क्या करना है। तो सबसे पहले है क्वेश्चन आंसर। ये जो क्वेश्चन है ये कॉपी में करने हैं। ये जितने भी क्वेश्चन दिए हुए हैं ये कॉपी में करने हैं और बाकी ये पूरा वर्क आपको बुक में ही करना है। और जो ये लास्ट क्वेश्चन है ये भी आपको कॉपी में ही करना है। इसमें एक सारणी बना लेना, ऐसे जैसे ये वाली बनी हुई है, और ऐसे ही आपको ये कॉपी में करना है। धन्यवाद।